सर्दियों में त्वचा अक्सर ड्राई होने लगती है। वही ड्राइनेस का असर पैर की एड़ियों पर भी साफ देखने को मिलता है, जिसके चलते सर्दियों के आगाज के साथ ही कुछ लोगों के पैरों की एड़ियां फटना शुरू हो जाती है। ऐसे में तमाम क्रैक क्रीम ट्राई करने के बावजूद भी एड़ियां मुलायम नहीं बनती। हालांकि अगर आपकी एड़ियां भी अभी से फटने लगी है तो कुछ घरेलू उपायों की मदद से आप एड़ियों को फिर से सॉफ्ट और सुंदर बना सकते हैं। सर्दी के मौसम में एड़ियों का फटना आम होता है। खासकर सेंसिटिव स्किन वाले लोगों की एड़ियां सर्दी की शुरुआत में ही फटने लग जाती है। ऐसे में कई महंगे तरीके भी एड़ियों को सही करने में नाकाम नजर आते हैं। इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कुछ आसान से घरेलू उपाय जिसकी मदद से आप ठंड में भी एड़ियों को कोमल और खूबसूरत रख सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। फटी एड़ियों को सॉफ्ट बनाने के लिए आप शहद से एड़ियों को मॉइस्चराइज करें। मॉइस्चराइजिंग तत्वों से भरपूर शहद एड़ियों को कोमल बनाने का बेस्ट नुस्खा साबित हो सकता है। इसके लिए एक पतीले में गर्म पानी लें और उसमें दो से तीन चम्मच शहद मिलाकर पैरों को भिगो लें। अब 20 मिनट के बाद पैरों को पानी से निकालकर प्यूमिक स्टोन से स्क्रब करें। फिर एड़ियों पर मॉइस्चराइजिंग क्रीम अप्लाई करें। दूसरा है foot mask का इस्तेमाल करें। फटी एड़ियों को क्लीन करने के लिए आप घर पर foot mask तैयार कर सकते हैं। इसके लिए गर्म पानी में नमक, ग्लिसरीन और गुलाब जल मिक्स करें। अब इस मिक्सर में एड़ियों को डालकर बैठें और 20 मिनट के बाद एड़ियों को स्क्रब कर लें। इसके अलावा सोने से पहले ग्लिसरीन में गुलाब जल मिलाकर एड़ियों पर लगाएं और पैरों को मोजे से कवर कर लें। अब सुबह साफ पानी से धोने पर एड़ियां तुरंत साफ हो जाएगी। तीसरा तरीका है कि वेजिटेबल ऑयल से मालिश करें। वेजिटेबल ऑयल में मौजूद एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण एड़ियों को मुलायम बनाने में मददगार होते हैं। इसके लिए रोज रात को सोने से पहले वेजिटेबल ऑयल को एड़ियों पर लगाकर मालिश करें और पैरों में सॉक्स पहन लें। नियमित रूप से ये नुस्खा अपनाने से आपकी एड़ियां सॉफ्ट और सुंदर दिखने लगेगी। तो इस तरह से आप फटी एड़ियों से छुटकारा पा सकते हैं।